अगेन welcome करता हूं एक नई वीडियो के साथ। आज आपके लिए वैकेंसी लेके आया हूं जिसमें आप ऑल इंडिया से आवेदन कर सकते हैं एंड मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th पास है। और याद रखिएगा, इस वैकेंसी में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप मैक्सिमम एज लिमिट 40 ईयर तक आप इसमें अप्लाई जो है वो कर पाएंगे। ये वैकेंसी है फॉरेस्ट गार्ड एंड फॉरेस्टर की, तो दोनों की वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी 1128 के करीब तकरीबन ये आई हुई है। ऑल इंडिया से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं एंड मेल एंड फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए, गवर्नमेंट की जॉब है, अगर आप ढूंढ रहे हैं तो आपको मैं कंप्लीट गाइड कर देता हूं कि कहां से आवेदन होगा, किस वेबसाइट पे जाना होगा, आपको नोटिफिकेशन कहां से लेनी है, ए टू जेड आपको पूरा डिटेल में बताया जाएगा। और सब कुछ देखने के बाद अगर आपको वैकेंसी अच्छी लगती है तो आप जरूर आवेदन कीजिएगा। और इसी तरह के और भी अपडेट पाने के लिए आप अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको बाद में भूल ना जाए। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि हमारी एक वेबसाइट है समझ आया क्या डॉट इन, दो हज़ार सत्रह अठारह से हम इस वेबसाइट पे आते जा रहे हैं और यहाँ पे वेबसाइट अपडेट होती जा रही है और वैकेंसीज अपडेट होती जा रही है। ठीक है, तो ये राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से वैकेंसी आई हुई है, इसमें आवेदन कर सकते हैं आप। आप जब इस पेज पे आएंगे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, ठीक है, तो उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई का लिंक होगा, यहाँ पे नोटिफिकेशन का लिंक होगा। और थोड़ी सी डिटेल मैं आपको फिर से बता देता हूं कि 1128 वैकेंसी है, गवर्नमेंट की जॉब है, एग्जाम लोकेशन राजस्थान रहेगी, मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका रिटर्न भी होगा, फिजिकल भी होगा। ठीक है, फॉरेस्ट गार्ड के लिए मिनिमम 10th पास चाहिए, फॉरेस्टर के लिए 12th पास। देखिए, अब राजस्थान में एक देवनागरी लैंग्वेज होती है, आपको वो पढ़नी आनी चाहिए, उसकी नॉलेज होनी चाहिए। प्लस आप लोग यहाँ पे राजस्थान का जो ज्ञान है उसका आपको पता होना चाहिए। ठीक है, राजस्थान के बारे में थोड़ा पता होना चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। आप राजस्थान के रहने वाले हैं और आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 450 रुपीस आपको चार्जेस देने पड़ेंगे फीस के। ओबीसी एनसीएल वाले जो है, नॉन क्रीमी लेयर वाले, अगर आप राजस्थान के रहने वाले हैं 350 रुपीस, बाकी सबको 450 ही देने पड़ेंगे अदर स्टेट से। कैटेगरी 250 रुपीस है, ये भी सिर्फ राजस्थान की, और करेक्शन अगर आप करना चाहते हैं फॉर्म में तो 300 रुपीस आपको पे करने पड़ेंगे। लास्ट डेट 7 जनवरी 2020 है। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं जरूर अप्लाई कीजिए। 8 दिसंबर से ये फॉर्म शुरू हो चुका है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपका कोई डाउट नहीं रहा होगा, अगर रहा है तो कमेंट कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड करना, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। समझ आया क्या?